अस्सलामुअलैकुम, my name is Lipi Ahmed, I am from Bangladesh. आज आप लोगों के साथ शेयर करेंगे हमारी बांग्लादेश का बहुत ही फेमस सब्जी खिचड़ी का एक रेसिपी। ये जो खिचड़ी घर पर बहुत ही आसानी से बन सकते और ये जो खिचड़ी है बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही हेल्दी है। ये बहुत ही आसानी से घर पर बना सकते। फिर चले हम बना लेते। सब्जी खिचड़ी बनाने के लिए मुझे सब्जी आज ज़रूरी चाहिए। यहाँ पर ली हूँ 200 ग्राम बीन्स और एक मूली। ये जो मूली थोड़ा बड़े से है, मैंने इससे आधा कट कर ली, और एक गोभी और 4 पीस आलू। अब ये सारी चीज़ों को मैंने कट कर लेते इसी तरह। आप देख सकते जो इसका पीसेस है, ना ज़्यादा बड़ा और ना छोटा। और प्याज, मिर्च, धनिया पत्ता, दाल चाल बहुत कुछ चाहिए। मैंने आप लोगों को धीरे धीरे दिखाएंगी सब कुछ। सारी चीज़ों को कट के रख लिए, सब्जियां, मिर्च, प्याज जो जो चाहिए, और मसाला भी रेडी है। अब फिर चले हम पकाने शुरू कर देते खिचड़ी। खिचड़ी बनाने के लिए चावल दाल ज़रूरी चाहिए और इसके लिए मैंने यहाँ पर लेता हूँ आधा कप Toor दाल, आधा कप मैसूर दाल और यहाँ पर लेता हूँ मैंने 2 कप basmati rice. चावल दाल अच्छा से धो ली। अब इसमें डाल देता हूँ कटा हुआ प्याज, लहसुन और मिर्च, और भी डाल देता हूँ काट के रखा हुआ सारी सब्जियाँ। अब इसमें डाल देता हूँ 1 चाय का चम्मच हल्दी पाउडर, 2 चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा चाय का चम्मच छोटे जीरा राधुनी पाउडर, 1 चाय का चम्मच धने पाउडर, 1 चाय का चम्मच जीरा पाउडर, 1 खाने का चम्मच नमक और डाल देता हूँ 1/3 कप सरसों का ऑयल। अब ये सारी चीज़ों को अच्छा से मिक्स कर लेंगी। मैंने हाथों से ही कर रहा हूँ, लेकिन ग्लव्स पहन के। आप लोग चाहे तो बिना ग्लव्स में भी कर सकते, आपका मर्जी। इसे बहुत ही अच्छा से मिक्स करना है। ये सारी चीज़ों को अच्छा से मिक्स कर ली। अब मैंने हाथों को धो के 1 कप पानी दे देता हूँ और डाल देता हूँ। ये जग में जो है से 1 कप पानी है, इसे भी डाल देता हूँ।
7 कप पानी देने का बाद भी मुझे लग रहा है कि पानी कम ही है, क्योंकि ये जो खिचड़ी है थोड़ा सा गीले बनेंगी, इसलिए मैंने इसमें और भी 3 कप पानी डाल देते, यानी कि टोटल 10 कप। ये जो खिचड़ी है ये कुकर में ही बनेंगी, लेकिन इसका जो ढक्कन है मैंने बंद नहीं करेंगी टाइट से, बस ऐसा ही रख लेंगी। उबाल आने तक हाई फ्लेम में इसे पकाएंगी। ये जो खिचड़ी ये उबाल आ चुके हैं। अब ये चूल्हा जो है हाई फ्लेम से अभी मीडियम में कर देता हूँ और एक चम्मच से अच्छा से चला लेते। चूल्हा मीडियम से भी कम फ्लेम में फिर से पकाएंगी ढक्कन से ढक के तकरीबन 15 मिनट। फिर वापस आई हूँ 15 मिनट का बाद। आप देखिए ये जो है पानी भी थोड़ा से कम हो गया है और चावल भी थोड़ा तकरीबन आधा से ज़्यादा पक गया। अब इसे अच्छा से चला लेते मैंने और कुछ देर, फिर इसे बंद करके पकाएंगी और भी 15 मिनट। फिर वापस आई हूँ 15 मिनट का बाद। आप लोग देख सकते हैं जो पानी है बिल्कुल सूख गए हैं और थोड़ा से बाकी है, अब ये भी सूख जाएंगी और चम्मच से चलाते रहेंगी कंटिन्यू। और ये जो नमक भी देख लेते और गोभी भी देखिए कितना अच्छा से पक चुका है। नमक थोड़ी से कम लग रहा है इसलिए और भी आधा खाने का चम्मच दे दी। और डाल देता हूँ बारीक करके कट के रखा हुआ धनिया पत्ता, यहाँ पर जो है आधा कप है। अब जो है इसे बहुत ही अच्छा से मिक्स कर लेते हैं। और ये जो सारे सब्जियां है बहुत ही अच्छा से पक गया है, ना ज़्यादा गल गया और ना कच्चा है, बिल्कुल परफेक्ट है। और देखिए ये जो आलू भी पक गया है। अब इसमें डाल देता हूँ 1 खाने का चम्मच घी। उसके बाद इसे ढक के पकाएंगी और भी 10 मिनट बहुत ही लो फ्लेम में। वापस आई हूँ और भी 10 मिनट का बाद। अब एक चम्मच से इसी तरह चलाते रहना और अच्छा से घोटना पड़ेगा। ये देखिए ये कितना अच्छा ज़बरदस्त बनी है, बिल्कुल परफेक्ट। ये जो खिचड़ी है बनके तैयार है, मैंने इसे डिश आउट कर लेते हैं। अब देखिए ये कितना अच्छा से बन गया है बहुत ही आसानी से, और देखने में कितना अच्छा लग रहा है, खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट है। फिर कैसे लगा मेरी इस रेसिपी? अगर अच्छा लगे लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें। अगर आप न्यू हैं मेरे चैनल पर सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आप अगले वीडियो भी देख सकते हैं। फिर मिलेंगी नया कोई वीडियो पर नया रेसिपी लेकर। तब तक सब सही रहे, सलामत रहे। अल्लाह हाफिज। Yummy.
Yummy.
Please don't forget to subscribe this YouTube channel ZARA NURA Little Brother and follow my Facebook page ZARA NURA Little Brother.